नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam class study में। साथियों, आज की इस वीडियो में UP police constable re exam में पूछे जाने वाले हिंदी के अति महत्वपूर्ण सैंतीस प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट लेकर के आया हूँ, जो आपके री एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। साथियों, आज के इस प्रैक्टिस सेट को आप लोगों को पूरा करना है। प्रैक्टिस सेट को पूरा करने के बाद आपको अपना स्कोर है ईमानदारी के साथ है कमेंट बॉक्स में शेयर करना है और बताना कि आपने इस प्रैक्टिस सेट में से कितने प्रश्न सही किए और ये प्रैक्टिस सेट आपको कैसा लगा। प्रैक्टिस सेट पसंद आए वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इस प्रैक्टिस सेट को आप अपने सभी दोस्तों के पास भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे वो भी लोग इस प्रैक्टिस सेट को लगाएं और उन लोगों को भी अपनी तैयारी का मौका मिल पाए कि उनकी तैयारी कैसी चल रही है री एग्जाम के लिए, क्योंकि री एग्जाम में आपका बहुत ही जल्दी होने वाला है। तो पहला प्रश्न है आपके सामने कि हिंदी भाषा में वे कौन सी बोलियां हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली जा बोली या लिखी जाती हैं, तो वो कौन सी बोलियां हैं? तो वो हैं स्वर। एक का राइट आंसर है ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या दो है आपके सामने कि संयुक्तों को छोड़कर हिंदी में मूल वर्णों की संख्या है तो कितनी है? तो संयुक्तों को छोड़कर हिंदी में जो मूल वर्णों की संख्या है वो है चवालीस। दो का राइट आंसर है ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीन है आपके सामने कि शब्दकोश में श्रद्धा शब्द किस शब्द के पहले आएगा? तो किसके पहले आएगा? श्रद्धा। तो श्रद्धा ये श्रमिक के पहले आएगा, ठीक है। तीन का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या चार है आपके सामने कि सही वर्तनी है, यानी आपको बताएं कि विद्या निवास मिश्र कौन से विकल्प में सही लिखा गया है। तो ये लिखा गया है विद्या निवास मिश्र ऑप्शन संख्या डी में। चार का राइट आंसर हो जाएगा डी इस प्रश्न का राइट आंसर। प्रश्न संख्या पाँच है आपके सामने कि इनमें से सही शब्द है, तो बताओ इनमें से कौन सा शब्द है जो सही है। पाँच का राइट आंसर, यानी शुद्ध वर्तनी कौन से विकल्प में है? तो अतिशयोक्ति ये शब्द सही है। पाँच का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छः आपके सामने कि सही शब्द है, तो इसमें भी बताओ कौन सा सही शब्द लिखा गया है। छः का राइट आंसर, तो स्वतंत्र ये एकदम सही शब्द है। छः का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात है आपके सामने कि हिंदी भाषा में सतत और व्यापक मूल्यांकन करते समय आप किस बात पर विशेष ध्यान देंगे? तो हम बताओ कौन सी भाषा पर सबसे ज़्यादा ध्यान देंगे? तो हम देंगे शुद्ध वर्तनी पर, क्योंकि देखेंगे कि इसने सही लिखा है कि गलत लिखा है। तो सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है आठ है आपके सामने कि सही वर्तनी है, तो बताओ इनमें से किसकी वर्तनी जो एकदम है करेक्ट लिखी है। तो जिन्हें, क्या जिन्हें, जो ऑप्शन क्या डी वाला सही वर्तनी है, आठ का राइट आंसर हो जाएगा डी। प्रश्न संख्या नौ है आपके सामने कि तैरने की इच्छा रखने वाला के लिए एक शब्द क्या होगा। तो इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो इसके लिए एक शब्द होता है तितीर्षा। नौ का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या दस है आपके सामने कि जिसकी इच्छा पूर्ण हो गई हो के लिए एक शब्द होगा। तो बताओ इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो जिसकी इच्छा पूर्ण हो गई हो इसके लिए एक शब्द होगा तृप्त। दस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या ग्यारह है आपके सामने कि जिसने शपथ पूर्वक प्रतिज्ञा की हो के लिए एक शब्द होगा। तो इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिसने शपथ पूर्वक प्रतिज्ञा की हो इसके लिए एक शब्द हो जाएगा संसप्त, यानी ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या बारह है आपके सामने कि जिसका संकल्प या निश्चय किया गया हो के लिए एक शब्द है। तो बताओ इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? बारह का राइट आंसर, तो इसके लिए एक शब्द होता है संकल्पित। बारह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेरह है आपके सामने कि आँख का तत्सम शब्द है। तो बताओ क्या हो जाएगा आँख का तत्सम? तो अर्क हो जाएगा आँख का तत्सम शब्द। तेरह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह है आपके सामने कि गौरव का तत्सम शब्द है। तो बताओ गौरव का क्या हो जाएगा? तो गवाच हो जाएगा गौरव शब्द का तत्सम शब्द। चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या पंद्रह आपके सामने कि बरसाना का तत्सम शब्द है। तो बताओ कौन सा है बरसाना का? तो बरसण, ये बरसाना का तत्सम शब्द है। पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या सोलह है आपके सामने कि गधा का तत्सम शब्द है। तो कौन सा हो जाएगा गधा का? तो गधा का तत्सम शब्द होता है गर, गर्दभ। सोलह का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या सत्रह है आपके सामने कि विशेषण के कितने भेद हैं? तो कितने हैं? तो विशेषण के होते हैं चार भेद। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या अठारह है आपके सामने कि सोना शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो बताओ कौन सा हो जाएगा सोना का पर्यायवाची? तो सोना का पर्यायवाची होगा इनमें से हाटक। अट्ठारह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या 19 है आपके सामने कि राजा शब्द का पर्यायवाची शब्द है। तो बताओ इनमें से कौन सा है जो राजा का पर्यायवाची है? तो भूप है। क्या जो भूप शब्द है ये राजा का पर्यायवाची है? 19 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 20 है आपके सामने कि मोर का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो मयूर, कलापी, सिखी ये मोर के पर्यायवाची होते हैं, जबकि अरुण शिखा ये मोर का पर्यायवाची नहीं होता है। 20 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। साथियों वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 21 है कि कौन सा शब्द पत्थर का पर्यायवाची नहीं है? बताओ इनमें से पत्थर का पर्यायवाची कौन सा नहीं हो जाएगा? तो तारक। क्या तारक जो शब्द है ये पत्थर का पर्यायवाची नहीं है? 21 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 22 है आपके सामने कि सरबरी, यामिनी तथा रजनी शब्द किसके पर्यायवाची हैं? तो ये किसके हैं? तो आपको रजनी से तो पता लग ही गया होगा कि ये जो शब्द हैं वो रात के पर्यायवाची हैं। 22 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 23 है आपके सामने कि पुनर्लेखन शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो बताओ इनमें कौन सा उपसर्ग हो जाएगा 23 में? तो इसमें जो उपसर्ग है वो है पुनः, पुनर्, यानी 23 का आंसर ऑप्शन संख्या बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 23 का। प्रश्न संख्या 24 है आपके सामने कि मिलनसार शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो बताओ इनमें कौन सा प्रत्यय है मिलनसार में? तो इसमें हो जाएगा सार प्रत्यय। 24 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इसका राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या 25 से आपके सामने कि निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी कौन सी है? तो कौन सी है इसमें बताओ शुद्ध वर्तनी 25 का राइट आंसर। तो यथार्थोन्मुख है ये इसकी शुद्ध वर्तनी हो जाएगी। 25 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इसका राइट आंसर है हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या 26 है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद सही है? बताओ इनमें से किसका संधि विच्छेद एकदम करेक्ट है? 26 का राइट आंसर। तो मही प्लस इंद्र महेंद्र, नदी प्लस ईस नदीस, वधु प्लस उत्सव वधुत्सव, यानी ये सभी जो शब्द हैं ये सही हैं। 26 का आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने प्रश्न संख्या है 27 कि चौकोर शब्द में कौन सा समास है? तो बताओ कौन सा हो जाएगा चौकोर में? तो इसमें हो जाएगा द्विगु समास। 27 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या 28 है आपके सामने कि ठन ठन गोपाल मुहावरे का अर्थ है, तो बताओ क्या हो जाएगा। तो ठन ठन गोपाल जो मुहावरा है इसका अर्थ होता है खोखला। 28 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 29 है आपके सामने कि रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। वर्षा होगी तो फसल डॉट डॉट होगी, तो क्या हो जाएगा। तो आपको पता है कि वर्षा होगी तो फसल अच्छी होगी, यानी 29 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 30 है आपके सामने, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय में कौन सा अलंकार है। तो बताओ यहाँ पर कौन सा अलंकार है, 30 का राइट आंसर आपको बताना है। तो यहाँ पर होता है यमक अलंकार, 30 का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 31 है आपके सामने कि ज्ञान का मार्ग डॉट डॉट के लिए एक सा ही है, तो क्या है। तो आप जानते हैं कि ज्ञान का मार्ग सबके लिए एक सा ही है। 31 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या 32 है आपके सामने कि औंधी खोपड़ी उल्टा मत का अर्थ है, तो इसका क्या हो जाएगा। तो औंधी खोपड़ी उल्टा मत, इसका जो अर्थ होता है वो हो जाएगा मूर्ख व्यक्ति की राय प्रायः गलत होती है। 32 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 33 है आपके सामने कि सम, समान धर्मी व्यक्तियों के जमाव को कहते हैं, तो क्या कहते हैं। तो इनके जमाव को कहते हैं सम्मेलन। 33 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 34 है आपके सामने कि सर्वोदय का संधि विच्छेद है, तो कौन सा हो जाएगा सर्वोदय का संधि विच्छेद। तो सर्व प्लस उदय ये हो जाएगा सर्वोदय का। 34 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 35 है आपके सामने कि आत्मनिर्भर किस समास का उदाहरण है, तो बताओ ये कौन से समास का उदाहरण है आत्मनिर्भर। तो ये होता है तत्पुरुष समास का उदाहरण। 35 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। साथियों वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिएगा अगला प्रश्न है आपके सामने कि कौन सा शब्द पुल्लिंग है, तो बताओ इनमें से कौन सा शब्द है जो पुल्लिंग है। 38 का राइट आंसर। आपको पुल्लिंग और स्त्रीलिंग के लिए अच्छा पुल्लिंग के लिए और अच्छी स्त्रीलिंग के लिए लगाने से आपको पता चल पाता है। तो अच्छा बुढ़ापा ये एक पुल्लिंग शब्द हो जाएगा। 38 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इसका राइट आंसर है हो जाएगा।
प्रश्न संख्या उनतालीस है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है स्त्रीलिंग नहीं है, यानी वो शब्द है पुल्लिंग है, ये आपको बताना है। अब देखते हैं कौन सा राइट आंसर हो जाएगा उनतालीस का। तो अच्छा आंगन ये एक पुल्लिंग शब्द है। उनतालीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। तो साथियों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।